बात उस जमाने की है जब मुगल बादशाह अकबर अपनी कोई भी संतान न होने को लेकर चिंतित थे। वह एक कुल दीपक की चाह में देश और दुनिया के सभी मंदिर मस्जिदों के चक्कर लगा चुके थे। इसी सिलसिले में वह सूफी संत शेख सलीम सुल्तान चिश्ती के पास पहुंचे। बड़ी मिन्नतों और उनके आशीर्वाद से उनके घर में एक लड़के ने जन्म लिया जिसका नाम जहांगीर उर्फ सलीम था। वह अकबर का चहेता बेटा था क्योंकि इसके जन्म लेने के बाद से ही उसकी कई रानियों की गोद भर आई और सलीम के अन्य भाइयों का जन्म हुआ। अकबर उसे प्यार से शेखू कहकर पुकारते थे। अकबर ने सलीम की शादी आमेर के राजा भगवान दास की बेटी मानबाई से कर दी। हालांकि वह उसकी एकमात्र पत्नी नहीं थी। इसके बाद सलीम उर्फ जहांगीर ने बहुत सारी शादियां की। एक दिन अपने पिता और बादशाह के दरबार में सलीम की नज़र एक लड़की पर पड़ी जिसका नाम अनारकली था। उसके रूप रंग को देखकर शहजादे सलीम उसके दीवाने हो गए। यहीं से शुरू होती है दोनों के प्यार की दास्तां। कहते हैं कि अनारकली की खूबसूरती के चर्चे पूरे लाहौर में थे। इसकी खबर जब बादशाह अकबर को लगी तो उन्होंने अनारकली को अपने दरबार में बुलाया। दरबार में अनारकली ने उनके सामने गजब का नृत्य पेश किया। अकबर उसका नृत्य और रूप देखकर आश्चर्यचकित रह गए। उन्होंने खुश होकर अनारकली को अपने दरबार की नर्तिका घोषित कर दिया। उस दिन से अनारकली का काम था शाही दरबार में लोगों के आगे नृत्य कर उनका मनोरंजन करना।